सर्वेभ्यो नमो नमः। स्वागत है आप सभी का आज की कक्षा में। अष्टमः पाठः। बुद्धि सर्व अर्थ साधिका। तो सर्व सभी अर्थ अर्थात यहाँ पर अर्थ आता है हर प्रकार का जो सुख होता है हमारा, चाहे वो धन से हो या विद्या का हो या स्वास्थ्य हो, तो हर प्रकार का जो धन, जो भी संपन्नता होती है तो वो हमारा अर्थ में है। साधिका मतलब साधक, उसे अचीव करने में हमें मदद करती है। तो बुद्धि सर्व अर्थ साधिका, तो बुद्धि जो है सब कुछ देने वाले। संसारे उत्तम जीवनाय बुद्धिपूर्वकः व्यवहारः आवश्यकः भवति। तो संसार में उत्तम जीवन के लिए, एक अच्छे जीवन के लिए बुद्धिपूर्वक व्यवहार आवश्यक होता है। तो बुद्धि के साथ व्यवहार करना आवश्यक होता है। बुद्धिपूर्वकेन व्यवहारेण कठिनम अपि कार्यं सहजं भवति। जो बुद्धिपूर्वक हम बुद्धि के साथ जो व्यवहार करेंगे हम, उससे कठिन भी कार्य सहजम भवति, तो कठिन कार्य भी सरल हो जाता है। विशेषतः स्पर्धायाः समये यदि प्रतिपक्षः अतीव प्रबलः तर्हि बुद्धिबलेन वयं तं जेतुं शक्नुमः। विशेषतः स्पर्धा के समय में यदि प्रतिपक्ष, यदि सामने वाला पक्ष अतीव प्रबलः, अतीव बहुत अधिक प्रबल है, मजबूत है, बलवान है, तर्हि बुद्धि बलेन वयं तं जेतुं शक्नुमः। तर्हि तो बुद्धि बलेन, बुद्धि बल से ही हम उसे जीतने में समर्थ हो सकते हैं। तो हम उसे बुद्धि के बल से ही जीत सकते हैं। अगर हम सामने वाला जो पक्ष है वो बलवान है, किसी भी रूप में बलवान है, तो वहां पर हम बुद्धि से ही जीत सकते हैं। शरीर बलात् बुद्धिबलस्य महत्त्वं कथम अधिकम इति एषा कथा प्रतिपादयति। तो शरीर के बल से बुद्धि बल का महत्व कैसे अधिक है, एषा कथा प्रतिपादयति। तो इस कथा में उसका प्रतिपादन है कि कैसे शरीर के बल से बुद्धि का बल जो होता है उसका महत्व अधिक है। एताम कथा वयम पठाम है, इस कथा को हम पढ़ते हैं। एकस्मिन् वने एकः नित्यजलपूर्णः महान सरोवरः अस्ति। एक वन में एक नित्य जल पूर्ण, तो हमेशा जल से भरा हुआ महान बहुत बड़ा सरोवर है।
कदाचिद् एकं पिपासा आकुलं गजयूथं वनान्तरात् आगच्छति। कभी एक प्यास से व्याकुल हाथियों का समूह वन के अंदर से वहां आ गया।
तस्मिन् सरोवरे ते गजाः स्वेच्छया जलं पीत्वा स्नात्वा क्रीडित्वा च सूर्यास्तसमये निर्गच्छन्ति। तस्मिन् उस उस सरोवर में ते गजा उन सब हाथियों ने स्वेच्छा, इच्छा अनुसार जलम पीत्वा, जल पीकर स्नात्वा स्नान करके और क्रीड़ित्वा और खेल कर क्रीड़ा करके सूर्यास्त समय निर्गच्छन्ति और सूर्य अस्त के समय लौट गए। तस्य च सरोवरस्य तीरे समन्तात् सुकोमल भूमौ बहूनि शशक बिलानि सन्ति। तो सरोवर के किनारे चारों ओर सुकोमल भूमौ तो सुकोमल ये बहुत ज़्यादा कोमल भूमि भूमि पर बहूनि शशक बिलानी तो बहुत सारे खरगोशों के बिल हैं। येषु बहवः शशकाः निवसन्ति और जिसमें बहुत सारे खरगोश रहते हैं। गजानां परिभ्रमेण गजानां परिभ्रमणेन तेषु बिलेषु निवसन्तः बहवः शशकाः क्षतविक्षताः भवन्ति। तो गजों के घूमने से इधर उधर तालाब में अंदर गए, बाहर आए, जो इधर उधर वो घूमे तो उससे तेषु, उससे बिलेशु, बिलों में निवसंत रह, रहने वाले बहव बहुत सारे शशकः, शशक जो खरगोश जो है शतविशतः भवंती तो वो है शत विशत हो गए हैं, उन्हें चोट लग गई है। केचन पुनः मृताः अपि भवन्ति, और कुछ फिर मर भी गए। अतः शशकाः भीताः चिंतामग्नाः च भवन्ति। इसलिए शशक खरगोश भीताः भयभीत और चिंतित मन वाले हो गए। तो उन्हें वो भयभीत हो गए, डर गए और वो सोच में पड़ गए। ते दुखम अनुभूति, और उन्होंने दुख का अनुभव हुआ, दुख महसूस हुआ। स्वरक्षार्थम च ते उपायम चिंतयति, अपनी रक्षा के लिए और अपनी रक्षा के लिए उन्होंने उपाय सोचे। एकस्मिन् दिने सायंकाले तेषां शशकानां सभा भवति। एक दिन सायंकाल में उन खरगोशों की सभा हुई। सर्वे शशकाः स्वमतं प्रकाशयन्ति, सभी खरगोशों ने अपना मत रखा। परम ते समाधानं न प्राप्नुवन्ति, परंतु उन सबने कोई समाधान प्राप्त नहीं किया, तो उन्हें कोई समाधान प्राप्त नहीं हुआ। अंते शशक राजा वदति, अंत में शशक राजा जो खरगोश का राजा था, वदति बोला, अहम एव उपायम चिंतयामि, मैं ही उपाय सोचता हूँ। अधुना वयम सर्वे स्वगृहं गच्छामः, अब हम सब अपने घर में जाते हैं। अन्य अस्मिन् दिवसे रात्रौ स शशकराजः यूथाधिपस्य गजराजस्य समीपं गच्छति। किसी और दिन रात्रि में वह शशक राजू के समूह का जो राजा था, गजराज था, उसके समीपं गच्छति, उसके समीप गया। सह गजराजम कथयति, और उसने गजराज से कहा, हे गजराज हे गजराज, एष सरोवरः चंद्रस्य वासस्थानम् अस्ति। यह सरोवर चंद्रमा का वास स्थान है, रहने का स्थान है। वयं शशकाः तस्य प्रजाः स्मः। हम शशक, हम खरगोश उसकी प्रजा हैं। अत एव सः शशांकः इति नाम्ना प्रसिद्धः। इसलिए ही वह शशांक इस नाम से प्रसिद्ध है। तो चंद्रमा इसीलिए शशांक नाम से प्रसिद्ध है और हम उसकी प्रजा हैं। यदा शशकाः जीवन्ति तदा एव चंद्रः प्रसन्नः भवति। जब शशक जीते हैं तदा एव चंद्र प्रसन्नः भवति, तभी चंद्रमा प्रसन्न होते हैं, खुश होते हैं। गजराजा पृच्छति, गजराज पूछता है, हाथियों का राजा पूछता है, कथम कैसे, अहम विश्वासम करोमि, मैं कैसे विश्वास करूं? किम सत्यमेव चंद्रः सरोवरे तिष्ठति, क्या सच में ही चंद्र सरोवर में रहते हैं? यदि सरोवरः चंद्रदेवस्य वासस्थानं तर्हि तत् प्रदर्शयतु। यदि सरोवर चंद्रदेव का वास स्थान है, रहने का स्थान है, तर्हि तो उसे दिखाओ। शशका कथयति, शशक ने कहा, आम हाँ, चंद्रस्य दर्शनाय आवाम अधुना एव सरोवरं प्रति चलावः। चंद्र को देखने के लिए आवाम हम दोनों अधुना एव अभी इसी समय ही अभी सरोवरम प्रति चलावः, सरोवर की ओर चलते हैं। गजराजः शशकराजेन सह सरोवरस्य समीपं गच्छति। तो गजराज शशकराज के साथ सरोवर के समीप चला जाता है। सह जले चंद्रस्य प्रतिबिंबं पश्यति। वह जल में चंद्र का प्रतिबिंब देखता है, परछाई देखता है। चकितः च भवति और चकित हो जाता है। स भयेन चंद्रम नमति और वह भय से चंद्रमा को नमस्कार करता है। ततः सह गजयूथेन सह अन्यत्र गच्छति। उसके बाद वह गजयूथेन सह हाथियों के समूह के साथ अन्यत्र गच्छति, कहीं और चला जाता है। सह गजयूथः पुनः कदापि तस्य सरोवरस्य समीपं न गच्छति। वह हाथियों का समूह पुनः फिर कदापि कभी भी उसके सरोवरस्य उस सरोवर के समीप नहीं आगच्छति आए। शशकाः तत्र सुखेन तिष्ठन्ति और खरगोश वहां सुख से रहे। सत्य एव उक्तम, सच ही कहा गया है, बुद्धि सर्व अर्थ साधिका। तो बुद्धि जो है सभी अर्थों को पूरा करने में साधन होती है, साधक होती है। तो बुद्धि से सभी समस्याओं का समाधान निकाला जा सकता है। वयं शब्दार्थान् जानीमः। सरोवरः जलाशय, हिंदी में तालाब। गजः हस्ती, हिंदी में हाथी। शशकः खरगोश। मृतः मरे हुए। भीतः डरे हुए। प्रतिबिंबम परछाई। चिंतामग्नः चिंतित। शशांकः चंद्रमा। नाम्ना नाम से।